आपका दूस्त और बिजनस गुरोथ एसुसेट आप सब जबर्दस काम कर रहे होंगे मुझे पूरी उम्वीद है क्योंकि इसका पूरूफ है इंकम टैक्स डिपार्टमेंट के ये ट्विटर का चैनल जिसमें इन्होंने क्या बताया आप ध्यान से सुनियेगा सबसे पहली बात ही कि 1.07 करोड रिफंड उन्होंने इसु कर दिया है कितना इमाउंट है 21,021.19 करोड का रिफंड इन्होंने इसु किया है ये कौन से फाइनेशल एर का है फाइनेशल येर 2021 मतलब जो रिटर्न फाइल उसका भी इन्होंने दे दिया है दो गंटे पहले उन्होंने बताया कि जो रिफंड से 1,49,297 करोड अब आते हैं मुद्दे की बात जो कि अमारे इन्कम टैक्स रिटर्न फाइलिं का डेट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा देखिए अभी तक का जो रिटर्न फाइल वर 27 दिसंबर आज कितना है 28 दिसंब का डेटा ये तीन गंटे पहले आया हमारे पास में 27 दिसंबर 2021 तेक इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बताया कि 4 करोड 67 लाइक रिटर्न फाइल हो चुके हैं लेकि 27 बारा को अकेले लगबग 15 लाइक रिटर्न फाइल हुआ हैं तो हम लोग ये मान लेते हैं कि ये जो 15 15 लाइक रिटर्न है वो इसलिए क्योंकि लगबग कोई भी ओफिस से घर नहीं जा रहा होगा हर कोई ओफिस में बैठा होगा 80 परसंट टाइम काम कर रहोंगे सो नहीं रहोंगे तो हम लोग इसी स्पीड को अगर कंटीनू करेंगे तो उस तो हमारा कितना रिटर्न फाइल हो जाएगा 31 डिसमबर तक यह देखने से पहले हम यह देखते हैं कि पिछले साल कितना रिटर्न फाइल हुआ था एक और बार 4 करोड 61 लाइक रिटर्न फाइल हुआ था जो कि उससे पहले साल से 33 लाइक जादा था इसका मतलब यहां पर भी लबग 39 लाइक रूपीज अग हर दिन 15 लाइक रिटर्न फाइल हो तो 28, 29, 30, 31 चार दिन में कितना फाइल हो जाएगा और 60 ł. रिटर्न हो जाएगा लगबक 15 करोड रिटर्ण फाइल हो जाएंगे लेकिन हमको करने कितने 6 करोड रिटर्न करने हैं और 6 करोड रिटन अगर फाइल हमको करना है और हम सिर्फ सवा 5 करोड रिटन फाइल कर रहे हैं तो कितना रिटन नहीं फाइल कर रहे हैं मैं आपको बता रहा हूँ कालकुलेट करके 75 डिवाइड बई 600 परसंट मतलब 12.5% रिटन नहीं फाइल होंगे समय पर और यह इंपोर् पर जानकारी सही फीड करना जरूरी है जहां पर एन्वाल इंफर्मेशन स्टेटमेंट को चेक करना जरूरी है वह सारे में ही लेट लग रहा होगा वहीं पर डॉकुमेंट कुछ कम हो रहा होगा इसी कारण मुझे ऐसा लगता है कि साड़े 12% से 15% लगभग रिटन फाइल नहीं होंगे अब इंकम टैक्स डिपार्टमेंट को इस सोचना है क्या इतना बड़ा फिगर 75 लाग रिटन अगर नहीं फाइल होगा तो चलेगा क्या तो 15 लाग का एवरेज हर दिन नहीं रहने वाला यह भी मैं बता दूं और अगर 31 दिसंबर से एक्स्टेंड करती है तो तो भी कम से कम 15 दिन एक्स्टेंड करना पड़ेगा क्योंकि उसके बाद स्टाफ लगातार 24 घंटे काम नहीं कर सकता जो 31 तक कर लेगा उसके बाद राइट तो तब 50% कैपसिटी में भी काम होगा तू भी 15 जनवरी तक रेटन फाइल हो सकता है तो इसका मतलब ही कि 15 जनव कर दो